1990 के दसक के प्रारम में राजनीती के अपराधी करण और पेशेवर अपराधियों के राजनीती करण का दुस्प्रिणाम केराना और कांधला जैसे कस्वों ने जेला है यहां पर हिंदो ब्यापारी और अन्या हिंदो को ब्यापक पैमाने पर प्रताड़ित करके यहां से प्लाइन करने के लिए मुझबूर कर दिया गया था देश के अंदर इस समाचार काफी सुर्खियों में भी था 2017 के बाद अपराध और अपराधियों की प्रती जुरो टॉलेंस की नीती के तहद जरकार ने जो कारवाई की थी उसके प्रिणाम शुरू इस कस्पे में सांती आई बहुत सारे परिवार वापस आये हैं 2017 में जब मैं यहां आया था तब यहां की लोगों ने मांग की थी कि सुरक्सा की दिरिष्टी से यहां की चौकी के सुद्रडी करण और यहां पर पीएसी के एक बटालियन के स्थापना हो चौकी के सुद्रडी करण के कारवाई पहले ही हो चुकी थी और यहां पर पीएसी के एक बटालियन की स्थापना की कारवाई के लिए आज मैं सुद्रडी में यहां पर आया हूं और कुछ परिवारों के साथ भी मैंने संबाद किया है जो पिसली सरकारों के राजनीति के अपराथी करण के सिकार हुए थे उसमें से ज़्यादातर परिवार वापस आ चुके हैं उनमें एक विश्वास जगा है और हमारी सरकार ने इस बात के लिए यहां के हर एक परिवार को अस्वस्त किया है कि सरकार अपराध और अपराधियों के प्रती जिस जिरो टॉल्नेंस की नेती के तहट काड़े कर रही थी वह हमारी नेती नेती नेतर आगे भी चलीगी और यही आस्वासन देने के लिए आज मैं स्वेम इस कराना कस्वे में भी आया हूँ बच्चों के अंदर महिलाओं के अंदर एक विश्वास देखने को मिला है और यह विश्वास अवस्य रंग लाएगा क्योंकि आप एक केराना कस्वा प्राधिक गजविधियों का नहीं बलकि बिकास की प्रक्रिया के साथ तेजी के साथ आगे बढ़ा है यहां की जो मांग थी कि यहां पर अक्सर जाम होता है आज पाइपास बन रहा है और योगिक एक काईयों का यहां पर पुनर गठन के साथ साथ नहीं काईयां लग रही है काफी बड़े पैमाने पर यहां की जो और योगिक प्राधिकरण है उसके माध्यम से बिकास और निवेश की जो संभवना यहां पर बनी है उसके मात्यम से बहुत सारे लोगों को स्थाने स्थर पर ही रोजगार मिलना प्रारम हुआ है ब्यापार बढ़ना प्रारम हुआ है और हमें विश्वा से कि सरकार की 2017 में आने के बाद से जो नीती रही है और आधनी प्रधान मंत्री जी का जो एक मंत्र रहा है सबका साथ सबके विकास का तो हम विकास भी सबका करेंगे सासन की योजनाओं का लाप भी सबको देंगे बिना भेदभाव की देंगे लेकिन बेगार तुष्टी करण की नीती को अपनाए हुए अपराज और अपराधियों की प्रतीप अठोरतम कारवाई करने के अपने संकल्प के साथ ही आज हमारी सरकार और मैं स्वेम यहां पर आया हूँ और मैं फिर इस कस्वे के सभी लोगों के इस बात के लिए अस्वस्त करता हूँ कि वे बेजिजग यहां पर अपने पुर्वजों की भूई पर रहें यहां की विरासत को संग्रक्षन करना और साथ-साथ यहां के ब्यापारिक और रौत्यों की माहूल को और तीप्रता के साथ आगे बढ़ाने के लिए सरकार हर परकार का सयोग करेगी पिछली सर्माजवादी पार्टी सरकार के समय जिन परिवारों को छती पहुचाई गई थी उनके परिवार के सदस्चों की निर्मम हत्या भी थी मैंने जला प्रसासन से इसकी पर रिपोर्ट मांगी है उसमें से बहुत सारे दोसी कारवाई उनकी हो चुकी है सरकार उनको कुछ कंपंसेशन भी देगी मौफ़ा भी देगी जिससे वे लोग फिर से यहाँ पर अपने ब्योसाई को और अपने अन्या आर्थिक गद्विद्धियों को बढ़ा सकें और हर ब्यक्ति सांति पूर्ण तरीके से स्वहर्द पूर्ण तरीके से यहाँ पर रह सकें मैं इसलिए आज खास तोर पर उन परिवारों से मिलने के लिए और उनी के साथ मैं हमने दो पर का भोजन भी लिया है मेरे साथ प्रदेश अध्यक्स जी भी यहाँ के मानने सांसक जी भी हमारे विधायक भी प्रदेश सरकार के मंत्री स्ट्रोह सराना जी भी ये सबी लोग हमारे च्छेत्रिय अध्यक्स भी ये सबी लोग हमेरे साथ में इसी बात को लेकर के आए हैं हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद